Welcome friends, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एफएससी क्लासेस पे। दोस्तों, एफएससी क्लासेस की पॉलिटी की श्रृंखला के अंतर्गत एक नए दमदार जानदार टॉपिक नागरिकता के साथ आपके बीच में फिर से मैं योगेश सर उपस्थित हूं। दोस्तों, आज का टॉपिक न केवल परीक्षा की दृष्टि से बल्कि एक उचित और सामान्य नागरिक, एक जागरूक नागरिक के तौर पे भी आपको आज के टॉपिक को समझना और जानना बेहद जरूरी है। भारत में रहते हुए भारत की नागरिकता संबंधित कुछ आमूल चूल तथ्यों पर यदि आप अपनी दृष्टि रखेंगे, इसको मेमोराइज करेंगे तो निश्चित रूप से आपको परीक्षा के साथ साथ अपने दैनिक जीवन में भी काफी मदद मिलेगी। दोस्तों, अपने इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक चीज और एश्योर कर देना चाहता हूं, सुनिश्चित कर देना चाहता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको केवल वही फैक्ट दिए जाएंगे जो आपके भिन्न भिन्न परीक्षाओं में काम आए, तथा जो प्रश्न आपको वीडियो या लेक्चर के बाद दिया जाता है वो प्रश्न किसी न किसी परीक्षा के रिपीटेड सवाल हैं और एक सवालों से आप चार सवाल को हल करते हैं। इसलिए वीडियो महत्वपूर्ण है, बिल्कुल भी स्किप ना करें और अंत तक हमारे साथ जरूर जुड़े रहें। अंत में आपको एक अच्छे मैसेज के साथ इस वीडियो से विदा किया जाएगा। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का टॉपिक है दोस्तों citizenship. Citizenship citizenship से आप क्या समझते हैं? सीधी सी बात है, citizenship मतलब नागरिकता। नागरिकता कहते किसको हैं? नागरिकता का तात्पर्य है किसी देश में रहने वाले नागरिक, किसी देश में मान लीजिए कोई एक भूभाग है, ये कोई देश है, इसमें जो व्यक्ति रहता है ये ये इस देश का नागरिक है। ये नागरिक कैसे बनता है, ठीक, इसकी यहाँ से इसकी नागरिकता कैसे समाप्त होती है, इस सारे पहलुओं को हम आज के वीडियो में समझेंगे। किसी देश के अंदर रहने वाले नागरिक तथा उसके अधिकारों को नागरिकता के अंतर्गत रखा जाता है। भारतीय संविधान, भारतीय संविधान जैसे जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा भारतीय, हमारा अमूल्य भारतीय संविधान, उसके भाग दो में, इसके जब मैं भाग वाला लेक्चर ले रहा था तो उसमें मैंने आपको बताया होगा कि भाग दो में नागरिकता है। भाग दो में किसका, भाग दो से क्या संबंध किससे है? नागरिकता से है। यहीं से आपको प्रश्न मिलना शुरू हो जाएगा। ये आपको मैच द फॉलोइंग वाले कॉन्सेप्ट में काफी मिला होगा कि भाग दो संबंधित है किससे, या पूछ लेता है निम्न में से नागरिकता से संबंधित भाग कौन सा है। तो आप ध्यान देंगे कि citizenship यानी कि नागरिकता संविधान के भाग दो में अनुच्छेद पांच से ग्यारह, मतलब अनुच्छेद पांच से लेकर ग्यारह तक नागरिकता के बारे में बताया गया है। नागरिकता कैसे प्राप्त की जाएगी, कैसे समाप्त की जाएगी, या भारत के विभाजन के बाद भिन्न भिन्न देशों से आने वालों को किस प्रकार की नागरिकता दी जाएगी, इन सारी चीजों का आपको व्याख्यान इसी पांच से ग्यारह के बीच मिलेगा। तो आपको परीक्षा की दृष्टि से बस इतना याद रखना है कि नागरिकता संविधान भाग दो अनुच्छेद पांच से ग्यारह के बीच में है। अब इसके आगे चलते हैं और ये देखते हैं कि भारत में किस प्रकार की नागरिकता दी जाती है। कैसी नागरिकता दी जाती है? एकल नागरिकता दी जाती है। एकल नागरिकता भारत में प्रदान की जाती है। एकल नागरिकता का तात्पर्य है कि समस्त भारतीय भूभाग के अंदर रहने वाला नागरिक भारत का नागरिक होगा। किसका नागरिक होगा? भारत का। किसी राज्य का नागरिक नहीं होगा, वह भारत का नागरिक होगा। तो किसी भी राज्य में रहे वो नागरिक किसका कहलाएगा? भारत का। इसको क्या कहते हैं? इसको एकल नागरिकता कहते हैं।
इसी कॉन्सेप्ट को एकल नागरिकता कहते हैं। अच्छा, अब नागरिकता संबंधी नियम कौन बनाता है? तो संसद बनाती है। संसद नागरिकता संबंधी नियम बनाती है, इसमें बदलाव कर सकती है। ये अधिकार संसद को किसने दिया? भारतीय संविधान ने दिया। किस अनुच्छेद से दिया? अनुच्छेद 11 से यह अधिकार इसको प्रदान किया गया। एकल नागरिकता, जैसे जब भारतीय संविधान का निर्माण हो रहा था तो भिन्न भिन्न देशों से कुछ कुछ चीजें भारतीय संविधान में ली गई। तो वहां से पूछ सकता है आपको कि एकल नागरिकता कहाँ से ली गई है? तो एकल नागरिकता ध्यान देंगे ब्रिटेन से ली गई है, ब्रिटेन से ली गई है एकल नागरिकता। ब्रिटेन से अन्य चीजें भी ली गई हैं, अन्य संवैधानिक चीजें भी ब्रिटेन से समाहित हैं। उस पर जब टॉपिक आए तो उस पर बूस्टर लेके इसको समाप्त किया जाएगा। एकल नागरिकता भारत में है, कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई है। नागरिकता का उल्लेख संविधान के भाग दो अनुच्छेद पांच से ग्यारह तक। परिवर्तन कौन करेगा? संसद करेगी। कैसे? अनुच्छेद ग्यारह के माध्यम से। समझ रहे होंगे इस चीजों को। भारतीय भारत की सरकार ने इसके बाद 1955 में भारतीय नागरिकता अधिनियम पास किया और उस अधिनियम में इन्होंने कुछ शर्तें रखी कि भारत की नागरिकता कैसे प्राप्त की जा सकती है, कैसे जा सकती है, इत्यादि चीजों पे कुछ इनकी शर्तें थी। तो उनको भी देख लेते हैं एक बार, तेजी से देख लेते हैं कि क्या क्या भारतीय संविधान, भारत के नागरिक अधिनियम 1955 से क्या क्या चीजें थी। सबसे पहली चीज आप ये ध्यान रखेंगे कि नागरिकता मिलती कैसे है। भारत, कोई भी व्यक्ति भारत का नागरिक कैसे हो सकता है, कैसे वो भारत का नागरिक होगा, इस चीज को ध्यान देंगे। तो सबसे पहले चार प्रकार से भारत की नागरिकता मिलती है। कितने प्रकार से मिलेगी? चार प्रकार से। पहला प्रकार कौन सा है? जन्म से, मतलब आपका जन्म भारत में हुआ हो, पहली बात, ठीक, जिससे ज्यादातर लोगों को इसी से नागरिकता मिली है। दूसरी बात, दूसरी शर्त क्या है? जन्म के अलावा वंश परंपरा। कौन सी परंपरा? वंश परंपरा। वंश परंपरा से मिली। वंश परंपरा से क्या मतलब? कि आपके दादा दादी नाना नानी में से कोई भी भारत का नागरिक 1935 तक रहा हो तो आपको वंश परंपरा के माध्यम से भारत की नागरिकता मिल जाएगी। तीसरी चीज क्या होगा? भूमि अर्जन, मतलब आप किसी ऐसे भूमि के निवासी हैं जिस भूमि को भारत ने अपनी सीमा में जोड़ लिया है तो आप भारत के नागरिक कहलाएंगे। इसको क्या कहेंगे? भूमि अर्जन। और चौथा चीज क्या होगा? भूमि अर्जन के बाद पंजीकरण। क्या होगा? पंजीकरण। पंजीकरण की कुछ शर्तें होती हैं। एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए आपको भारत में रहना होता है, भारत की चीजों को समझना होता है, उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन यानी कि पंजीकरण के माध्यम से मिल जाएगा। ध्यान देंगे, पांचवा एक ऑप्शन आता है आपको कभी कभी बैंक में धन जमा करके। क्या मिलेगा? बैंक धन जमा करके। ये परीक्षा में इस तरह से पूछा जाएगा तो ये ऑप्शन गलत होगा। बैंक में धन जमा करके आपको भारत की नागरिकता नहीं मिलेगी। भारत की नागरिकता केवल आपको इन्हीं चार चीजों से मिल सकती है। अब ये तो हो गई नागरिकता मिलने वाली बात। अब भारत की नागरिकता जा कैसे सकती है, मतलब नागरिकता का समापन। ध्यान देंगे किसका समापन? नागरिकता का समापन। समापन कैसे हो सकता है भारत की नागरिकता का? पहली चीज, दूसरे देश की नागरिकता ले लें आप, किसी अन्य देश के नागरिक हो जाएं, दूसरे देश की नागरिकता। जैसे काफी यहाँ से भगौड़े जाते हैं स्विट्जरलैंड और अन्य देशों की नागरिकता ले लेते हैं, जैसे वो बैंकवा वाला क्या नाम था उसका, विजय माल्या। विजय माल्या भाग गया भारत छोड़ के, अब ब्रिटेन में रह रहा है, ब्रिटेन की नागरिकता ले लिया। तो इस तरह से भी लोग भाग जाते हैं और अलग अलग देशों की नागरिकता ले लेते हैं। या कुछ आतंकवादी समूह के सरगना भारत आते हैं तो अन्य देश की नागरिकता लेके आते हैं, जैसे लिट्टे वाले स्विट्जरलैंड की नागरिकता लेके भारत में रह रहे थे। पहली चीज। दूसरी बात क्या होगी कि नागरिकता त्यागने पर, मतलब आप भारत की नागरिकता का त्याग कर दें, ठीक, त्याग कर दें। तीसरी कंडीशन क्या बन सकती है नागरिकता समापन की? तीसरी होती है कि सरकार आपको निकाल, वंचित कर दे, मतलब सरकार द्वारा वंचन, सरकार आपका, आपको यहां से भारत की नागरिकता आपकी समाप्त कर दे। इन तीन माध्यम से भारत की नागरिकता समाप्त हो सकती है। ऊपर दिए गए इन चारों से भारत की नागरिकता मिल सकती है। इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। ये नागरिकता का जो बेसिक पॉइंट था वो आपके बीच में मैं ले आया हूं। अब नागरिकता से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनको भी देख लेते हैं। तो आज का जो सबसे पहला प्रश्न हम लोग के बीच में यहाँ आपके सामने मिल रहा है देखने को, वो प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, भारत की नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती। इसको जस्ट अभी मैंने बताया है, जन्म द्वारा प्राप्त की जा सकती है, भूभाग को सम्मिलित करके प्राप्त की जाती है, देशीकरण यानी कि पंजीकरण से प्राप्त की जा सकती है। तो किससे नहीं प्राप्त की जा सकती है? बैंक में धन जमा करके, अभी मैंने आपको बताया था। दूसरे प्रश्न को देते हैं, किसी देश, किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया जाता है? भारत, मैंने बताया यहाँ नहीं किया जाता है। कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो यहाँ अमेरिका में किया जाता है, क्योंकि अमेरिका का रहने वाला नागरिक राज्य का और अमेरिका का दोनों का नागरिक होता है। यहाँ कौन सी नागरिकता मिलती है? यहाँ दोहरी नागरिकता मिलती है, डुअल Citizenship कहते हैं इसको, दोहरी नागरिकता यहाँ से मिलती है। तीसरा प्रश्न देख लेते हैं। तीसरा प्रश्न हमारा बता रहा है आज का, जो आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा आपको, कि निम्न में से आप अगर प्रश्न आपको पूरा स्क्रीन पे नहीं आ रहा होगा तो आप इसको, मैं बोल दे रहा हूं, आप इसको देख लेंगे। निम्न में से कौन नागरिकता के अर्जन हेतु शर्त को, शर्तों को नियत करने हेतु सक्षम है? शर्तों को नियत करने हेतु सक्षम। अभी इस पे मैंने जिक्र किया कि कौन विधि बना सकता है, कौन विधि बना सकता है? अनुच्छेद 11 से मैंने बताया था ना, संसद विधि बना सकती है। इसका, इसको अभी मैंने अभी आपके बीच में रखा था कि संसद इसकी विधि बना सकती है। उसके बाद का प्रश्न क्या है, निम्न में से भारत की नागरिकता निर्धारण का विशिष्ट अधिकार किसे प्राप्त है? मतलब ये कौन निर्धारित करेगा कि कौन सा व्यक्ति भारत का नागरिक होगा, कौन सा व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा। इसको कहते हैं नागरिकता निर्धारण। तो नागरिकता निर्धारण करने का अधिकार किसके पास है, इस प्रश्न को आप सोच के उत्तर दीजिए। अभी मैंने इस पे आपको बताया है कि उनमें से कौन नागरिकता निर्धारण करने के लिए सक्षम होगा।
अब ये देखिए कौन सा, कौन इसमें सक्षम होगा। तो यहाँ वही पुराने प्रश्न वाला ही है कि अनुच्छेद 11 के तहत संसद इसके लिए सक्षम होगी, लोकसभा होगी नहीं, सरकार होगी नहीं, न्यायालय नागरिकता विवाद पर सुनवाई करता है, नागरिकता प्रदान नहीं करता है। तो ये इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर बी, संसद इसका सही ऑप्शन होगा। दोस्तों इन प्रश्नों की श्रृंखला में एक दो प्रश्न और बचे हैं, उनको भी देख लेते हैं। भारत के संविधान के किस भाग में हम नागरिकता से संबंधित प्रावधानों का पता कर पाते हैं? तो कौन सा भाग होगा? भाग दो होगा। मैंने अभी आपको बताया भाग दो के अनुच्छेद पांच से five to eleven, five to eleven तक आपको क्या समझ में मिलता है? नागरिकता मिलती है। दूसरा प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय संविधान निम्न में कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? दोहरी नागरिकता कहाँ मिलती है? यूएसए में मिलती है। एकल नागरिकता भारत में, भारत में कहाँ से आई थी? ब्रिटेन से आई थी। तो कहाँ कहाँ में होगी? भारत और ब्रिटेन में क्या मिलती है? एकल नागरिकता मिलती है। उपरोक्त तो दोनों संभव ही नहीं है किसी देश में दोनों मिले। निम्न में से कोई नहीं, ये तो होगा ही नहीं। तो दोहरी नागरिकता जब यूएसए में होगी तो सही आंसर क्या होगा? एकल नागरिकता इसका सही आंसर होगा। ये प्रश्न पे डिस्कस हो ही गया है। दोस्तों आज के इस वीडियो में जो लेक्चर और जो जिन प्रश्नों को लेकर मैं आपके सामने आया था, ये सारे प्रश्न किसी न किसी परीक्षा के रिपीटेड सवाल हैं। तो इन सवालों को आप कंठस्थ करने में बिल्कुल भी कोई कमी नहीं छोड़ेंगे, किसी प्रकार की कोई कमी आप नहीं छोड़ेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों एक चीज, जरूरी चीज मैं आपको बता रहा हूं कि हमारा पर्यावरण दिन प्रतिदिन दूषित होता चला जा रहा है। उस प्रति पर्यावरण को दूषित होने से बचाने के लिए आपको पॉलीथीन के प्रयोग को रोकना चाहिए। अगर आप बाजार मार्केट किसी भी वस्तु को लाने जा रहे हैं तो पॉलीथीन की जगह पे झोले का प्रयोग करें। किसका प्रयोग करें? झोले का प्रयोग करें। आपके द्वारा फेंके गए पॉलीथीन को, पॉलीथीन जिसमें कुछ खाद्य पदार्थ हो, ऐसे पॉलीथीन को आप सड़कों पर फेंक देते हैं। यहाँ से इसको गोवंश ग्रहण कर लेता है, गोवंश इसको ग्रहण कर लेता है और इस गोवंश को ग्रहण करने के कारण गोवंश में गोवंश में विभिन्न प्रकार की बीमारी आती है। जैसे अभी भारत में तमाम गायें लंपी वायरस से ग्रसित हैं, लंपी वायरस से ग्रसित हैं। कहीं ना कहीं मनुष्य इस वायरस का जन्मदाता है। तो हमें अपने साथ साथ उन ना बोल पाने वाले जीवों का भी ध्यान रखना चाहिए जो हमारे द्वारा की गई पॉलीथीन प्रकार की लापरवाही से ग्रसित होकर अपना जीवन त्याग देते हैं। दोस्तों जीवन का अधिकार सबको है, उनके जीवन का ख्याल रखें, परमात्मा आपके जीवन में उन्नति प्रदान करेगा। इसी के साथ आज के वीडियो समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं मैं आपके परीक्षा में सफलता को आपके और नज़दीक लाने में सफल हुआ हूं। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। एफएससी चैनल पर अपना भरोसा और प्यार बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका एक शेयर आपके किसी गरीब, किसी सुदूर गांव में रहने वाले दोस्त को उसकी परीक्षा में सफल बना सकता है, इसलिए वीडियो को शेयर करने में बिल्कुल कंजूसी ना करें। धन्यवाद दोस्तों।